अब ये सेटिंग अगर आपने कर ली तो डेफिनेटली आपकी लाइफ बहुत आसान हो जाएगी, आपको कुछ भी ज्यादा कुछ करना नहीं पड़ेगा। देखिए अगर आपने भी एक अच्छा हैवी कॉन्फ़िगरेशन सिस्टम ले लिया है और आपकी इंटरनेट स्पीड की बात करूं तो ये स्पीड भी आपने अपलोडिंग और डाउनलोडिंग अच्छी कर ली है, इस लेवल पे कर ली है, फिर भी दुख की बात तो ये है कि आप तब भी एचडी क्वालिटी में 60 फ्रेम रेट के साथ में यूट्यूब पर लाइव नहीं जा पा रहे हो जैसे मैं जा पा रहा हूँ। राइट now अभी मैं अपने OBS से लाइव हूँ और मैं आपको दिखा दूं कि ये मेरी लाइव स्ट्रीमिंग यहाँ पर ऐसे चल रही है इस, इस इसमें, और अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ये लाइव हम स्टार्ट कर देते हैं। आपको लेके चलता हूँ मेरे मोबाइल पर, थोड़ा सा मोबाइल को जूम करिएगा। मोबाइल में आप देखेंगे कि ये जो मेरी स्ट्रीम है ये प्रॉपरली लाइव चल रही है। ये देखिए ये प्रॉपरली लाइव चल रही है और अभी इसकी क्वालिटी जो है वो थोड़ी सी डिग्रेडेड क्वालिटी है और मैं इसको क्वालिटी को और इम्प्रूव करूंगा तो यहाँ पर देखो 1080 60 फ्रेम रेट पर भी ये प्रॉपरली चल रही है। तो देखिए आप क्या आप क्वालिटी ये दे पा रहा हूँ और यह सारी क्वालिटी मैं अपने ड्यूरिंग लाइव पर दे पा रहा हूँ। ये देखिए पूरा प्रॉपर क्वालिटी आ रहा है। जल्दी से मैं कपिल शर्मा को बंद कर दूं, अदरवाइज मुझे कॉपीराइट ना मार दे। हाँ तो देखिए, तो आप समझ रहे हो कि हम इतनी अच्छी क्वालिटी से लाइव जा पा रहे हैं। बिल्कुल अगर हमने सिस्टम पे स्पेंड किया, हमने इंटरनेट पे स्पेंड किया, देखिए 1080 60 फ्रेम रेट से ज़्यादा तो यूट्यूब भी अलाउ नहीं करता लाइव जाने के लिए। तो अब ये मैक्सिमम क्वालिटी हम कैसे अचीव कर रहे हैं मैं आपको लाइव सेटिंग के थ्रू बता रहा हूँ। अब ये सेटिंग अगर आपने कर ली तो डेफिनेटली आपकी लाइफ बहुत आसान हो जाएगी, आपको कुछ भी ज़्यादा कुछ करना नहीं पड़ेगा। ये सेटिंग को समझने के लिए सबसे पहले हम जनरल में चलते हैं। जनरल में आप सेटिंग देखेंगे तो यहाँ पर इस सेटिंग में आपको कुछ भी नहीं करना है, बाय डिफॉल्ट यही सेटिंग रखनी है। एक बार देख लीजिएगा कि कभी गलती से आपने कुछ छेड़खानी करी हो तो उससे बच जाइएगा। अब हम आते हैं स्ट्रीम सेटिंग पे। अब स्ट्रीम सेटिंग पर देखिए यूट्यूब खुद क्या कहता है, ओ सॉरी OBS क्या कहता है। OBS कहता है कि भाई साहब जो बिटरेट है, यहाँ पर आपको मैक्सिमम बिटरेट के बारे में बताया गया है। OBS खुद रिकमेंड कर रहा है कि मैक्सिमम आप इक्यावन हजार केबीपीएस का बिटरेट डाल सकते हो अपनी लाइव स्ट्रीमिंग में, और ऑडियो बिटरेट भी आपका 160 केबीपीएस होगा, राइट। तो ये बिटरेट आप डाल सकते हो। मैंने तो बहुत कम बिटरेट डाल के रखा, आपको आगे दिखाता हूँ, बट आप अपने सिस्टम अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग जितना ज्यादा बिटरेट दोगे उतनी अच्छी क्वालिटी लाइव में बढ़ती जाएगी, ठीक है। तो स्ट्रीम में तो आपको सिंपली यूट्यूब सिलेक्ट करना है, जैसा आप यहाँ पे सिलेक्ट कर चुके हैं। अब हम बात करते हैं आउटपुट की। तो आउटपुट में आप सबसे पहले हम जाते हैं स्ट्रीमिंग सेक्शन में। तो मेरे को अभी यहाँ पे लाइव ऑफ करना पड़ेगा, तो मैं आपको यहाँ पे लाइव ऑफ करके बता देता हूँ। इससे पहले मैं लाइव ऑफ करूँ आपको बताऊँ कि ये ग्रीन सिग्नल आपको ये दिखाता है कि हाँ आपकी स्ट्रीमिंग प्रॉपरली जा रही है, कितने परसेंट आपका सीपीयू यूटिलाइजेशन हो रहा है, वो आपको पूरी इन्फॉर्मेशन। देखो ड्रॉप फ्रेम रेट जीरो है, अगर ये बढ़ता है तो भी प्रॉब्लम है, ये लाल होता है तो भी प्रॉब्लम है। तो आपको बिटरेट और ये सब क्वालिटी डिग्रेड कर, डिग्रेड करना चाहिए। अब इसके बारे में, इसके अलावा आपको एक और चीज़ अच्छी यूट्यूब देता है, जो कि है ये डॉक, ये स्टेट्स। देखिए अब ये आपको पूरा स्टेट यहाँ पर दिख रहा है, लाइव स्ट्रीमिंग लाइव जा रहा है, है ना। Frame miss due to rendering lag, तो इतनी फ्रेम लैग मेरे सिस्टम में अभी भी इतनी फ्रेम लैग हो रही है, है ना। तो ये फ्रेम अभी भी लैग हो रही है, तो ये परसेंटेज अब मुझे बहुत ज़्यादा फ्रेम रेट बढ़ाना नहीं चाहिए। मेरा मेरा मैंने मेरा फ्रेम रेट जितना रखा है उससे थोड़ा कम कर लूंगा तो ये फ्रेम रेट भी मिल बच जाएगा। अभी 60 फ्रेम रेट है। तो ये डॉग स्टेट आपको बहुत कुछ बता देगा कि नेटवर्क में लेवल पे क्या प्रॉब्लम आ रही है और अपने सिस्टम लेवल पे क्या प्रॉब्लम आ रही है। इसको ईजिली आप अंडरस्टैंड कर सकते हो, राइट। अब चलते हैं हम लोग सेटिंग के अंदर। पहले मैं अपने लाइव को स्टॉप कर देता हूँ। लाइव हमारा स्टॉप हो गया। अब हमको क्या करना पड़ेगा, सेटिंग में जाते हैं हम। तो चलिए आउटपुट पे आपको यहाँ पर मोड मिलता है एक सिंपल मोड। बाय डिफॉल्ट आप लोगों का सिंपल मोड होता है क्योंकि हमारे पास नॉलेज कम होती है, तो हम जाते हैं एडवांस मोड पे। अब एडवांस मोड में आपको यहाँ पर ट्रैक ऑडियो कितने भी आप ले सकते हो। आप मैंने ऑडियो वन ट्रैक सिलेक्ट करके रखा है। एनकोडर में अच्छा सिस्टम से मतलब होता है ग्राफिक कार्ड होगा ही होगा, और ग्राफिक कार्ड यहाँ पे बोलते हैं ना ग्राफिक कार्ड की जरूरत क्या यहाँ जरूरत पड़ती है। तो जैसे अगर आपका पास में ग्राफिक कार्ड नहीं है तो एक्स टू सिक्स फोर यहाँ पे शो होता है, पर मेरे पास ग्राफिक कार्ड है तो मुझे यहाँ पर ये शो हो रहा है। रीस्केल आउटपुट को आपको कुछ भी नहीं करना है। टारगेट यूजेस को आपको बैलेंस रखना है, प्रोफाइल हाई रखनी है, की फ्रेम रेट वन रखना है। यहाँ पर कंट्रोल रेट को आपको सीबीआर में कन्वर्ट करना है, और यहाँ पर बिटरेट मैंने पाँच हज़ार रखता हूँ। मैं कई बार अगर मेरा इंटरनेट और सिस्टम एडवांस होता है, जो कि मेरा एक लैपटॉप कॉन्फ़िगरेशन पीसी है, मैं इसे कम से कम आराम से पंद्रह बीस हजार तक भी लेके जाता हूँ। जा सकते हो आप इक्यावन हजार तक, ठीक है। तो इसको अभी मैंने पांच हजार रखा था, पांच हजार पे आपने देखा बहुत अच्छा खासा लाइव चल रहा था मेरा, तो पांच हजार आप रख लीजिए। फ्रेम भी आप इसको वन कर दीजिए, मैंने इसको टू करा हुआ है। लेटेंसी आप इसको नॉर्मल रख लीजिए, लेटेंसी को नॉर्मल रखिए। बहुत सारे इसमें और भी ऑप्शन आते हैं, मैं आपको एक स्क्रीनशॉट दिखा दूंगा। उस उस आ, मतलब ये मेरे सिस्टम में अभी इतने ही ऑप्शन आ रहे हैं, पर किसी किसी सिस्टम में जब graphic card system to system OBS भी अल, अलग होता है, तो मैं आपको एक एक स्क्रीनशॉट और दिखा दूंगा। तो यहाँ पे रोहित भाई आप एक स्क्रीनशॉट ऐड कर देना, उस सेटिंग को भी आप डायरेक्टली ले सकते हो। अब ठीक है, रिकॉर्डिंग की बात करें तो रिकॉर्डिंग में भी हम स्टैंडर्ड टाइप यूज करते हैं, हमारा स्टैंडर्ड यूज करेंगे। अब यहाँ पे रिकॉर्डिंग फॉर्मेट जो होता है, अगर आप रिकॉर्डिंग करना भी चाहते हैं तो हम इसमें एमकेवी फॉर्मेट लेते हैं। रीस्केल आउटपुट पे भी कोई छेड़खानी नहीं करते। और ये सारी सेटिंग यहाँ पे बिटरेट पाँच हज़ार कर दीजिए। रिकॉर्डिंग में अगर आप और ज़्यादा बढ़ाना चाहते हैं तो और ज़्यादा बढ़ा लीजिए। बैलेंस प्रोफाइल हाई होनी चाहिए, की फ्रेम इंटरवल इसको आप वन कर दीजिए, ज़्यादा अच्छा है। थ्री की जगह इसको वन कर दीजिएगा। सीबीआर ये जो हमारा रेट होगा यही होगा। ये सारी चीज़ें आपको ऐसी ही रखनी है। बी फ्रेम को भी आप वन कर दीजिएगा, ठीक है, और इसको आप अप्लाई करके ओके कर सकते हैं। ऑडियो की बात करें तो ऑडियो में हमारा जो से, सैंपल रेट होता है बाय डिफॉल्ट यही रहने देना है आपको, स्टीरियो रखना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको और कुछ भी ऐसी चेंजेस यहाँ पे ऑडियो में तो नहीं करनी, क्योंकि ऑडियो की सेटिंग के लिए मैं सेपरेट video बना चुका हूँ। आप इस video को देख लीजिएगा कि ऑडियो में हमें क्या सेटिंग करनी है अच्छे ऑडियो के लिए।
अब हम आते हैं वीडियो सेक्शन पे। तो वीडियो सेक्शन पे यहाँ पर आपको बेस कैनवास 90 20 1080 रखना है और आउटपुट जो रखना है आपको 1920 1080। बेस कैनवास क्या होता है, जब आप रिकॉर्डिंग करते हो तो वो साइज कैनवास की क्या होगी वो उस पर डिपेंड करती है। और यहाँ पर डाउन स्केल फिल्टर में आपको यहाँ पर लास्ट वाला ऑप्शन करना है, इसमें 36 सैंपल्स आते हैं, ठीक है। फ्रेम रेट का सिंपल सा फंडा है कि एक सेकंड में आप कितनी फ्रेम दिखाते हो, जितनी ज्यादा फ्रेम दिखाओ उतना ज्यादा अच्छा है। मतलब एक सेकंड के अंदर हम बोलते हैं कि 60 फ्रेम रेट 16 पिक्चर्स, जो वीडियो होता है कॉम्बिनेशन ऑफ पिक्चर्स होता है, तो एक सेकंड में 60 पिक्चर्स आपको दिखती है। तो आप अगर इसको 30 भी कर दोगे तो कोई बहुत बड़ी बुराई नहीं है, पर मैं जब मैंने ऐसे लोगों को होता है ना फ्रेम रेट ज़्यादा होना, हर चीज़ ज़्यादा अच्छी लगती है, तो 60 है, पर 30 पे भी बहुत अच्छा काम करते हैं। 28 पे बनती है सारी मूवीज़, है ना, तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं। पर क्योंकि हम यहाँ पे बोर्ड दिखाते हैं, सब कुछ दिखाते हैं, तो आपको 60 रखना भी बुरी बात नहीं है। हॉट कीज को अब इग्नोर करते हैं, एडवांस सेटिंग में भी आपको कोई भी ऐसी चेंजिंग सेटिंग नहीं करनी है। तो ये सारी सेटिंग आप अगर प्रॉपरली अप्लाई करोगे तो डेफिनेटली आपकी स्ट्रीम और ज़्यादा अच्छी होगी। आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है जो मैंने आपको बताया कि यहाँ पर जो सीबीआर है रिकॉर्डिंग अपने स्ट्रीमिंग का, ये बिटरेट है, आप ये बिटरेट बढ़ाए जा सकते हो, बढ़ा सकते हो, मतलब 5000 लिमिटेशन नहीं है, पर 5000 से कम करोगे तो, तो भी काम चलेगा। आप डॉक में जाके जो स्टेट्स निकालते हैं ना, ये स्टेट्स, ये स्टेट्स आपको निकालना बहुत जरूरी होता है, ठीक है। ये स्टेट्स को आप समझिए। तो ये ये स्टेट्स में अगर आपको दिखा रहा है कि फ्रेम रेट कट रही है, फ्रेम रेट डाउन ये हो रही है, देखो फ्रेम रेट गिर रही है, तो फिर आप क्या करोगे, आपको सिंपली फ्रेम रेट को कम कर लेना है। अगर आपका इंटरनेट या ये, ये, ये इंटरनेट का एक इंटरनेट का ही बता रहा है, तो मेमोरी यूजेस बता रहा है, ये हार्डवेयर का बता रहा है, उसके बाद में स्ट्रीम रिकॉर्डिंग स्ट्रीम का बता रहा है कि अगर आपका नेट से कम नहीं चल रहा है तो आप बिटरेट कम करो। तो बिटरेट बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। ले देखिए आपको यही बताना चाहता हूं कि बिटरेट अभी मैंने 5000 रखा है, आप उसको बढ़ाकर 20, 25, 30, 50, इक्यावन हजार तक जा सकते हो। बट अगर आपका नेट और सिस्टम साथ नहीं दे रहा है तो इसको 5000 से कम में ही रखो, ज्यादा अच्छा है। अब देखो इस स्टेट की बेस्ट खाली क्या है कि यहाँ पे आपको नीचे भी चलता हुआ दिखता है और यहाँ पे भी दिख रहा है सीपीयू यूजेस, मतलब आप अपने सीपीयू कितना यूटिलाइज कर रहे हो। तो आ, अगर ये आपका 30 से ऊपर जा रहा है तो मतलब कहीं ना कहीं ये सीपीयू डर रहा है काम करने में, तो आपको क्या करना पड़ेगा, इस सीपीयू को स्टेट ये सारी फ्रेम रेट कम करनी पड़ेगी और आपको कम करना पड़ेगा बिट रेट, है ना। नाइनटीन नाइनटीन ट्वेंटी टेन एटी से कोई बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, बट ये करना पड़ेगा। अगर इसके बाद भी हालत गिरती है तो आपको फिर नाइनटीन ट्वेंटी टेन एटी से आपको जाना पड़ेगा सेवन ट्वेंटी पी के अंदर, जिसका रेजोल्यूशन होता है बारह सौ अस्सी बाय सात सौ बीस, ठीक है। अगर आपको ये सारी सेटिंग समझ में आ गई तो प्लीज़ आज से ही अपनी लाइव स्ट्रीमिंग में इन सेटिंग को अप्लाई करो। अगर आपको मेरे इस वीडियो से वैल्यू मिली तो मेरे चैनल को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। इसी के साथ साथ एक और रिक्वेस्ट, अगर आप चाहते हो अपनी कोचिंग को सही तरीके से ग्रो करना तो नीचे जो बार-बार नंबर आ रहा है उस नंबर पर कॉल करके अपनी कोचिंग की डिजिटल मार्केटिंग सर्विसेज पर फोकस करिए, मैं आपको आपकी हेल्प करूंगा, मैं खुद और मेरी टीम के साथ में आपकी कंपनी को ग्रो करने में, आपकी कोचिंग को ग्रो करने में, हमारी डिजिटल मार्केटिंग सर्विसेज के साथ में। इसी के साथ में अगर आप चाहते हो जैसा मेरा स्टूडियो, जैसे मेरे वीडियो की क्वालिटी आपकी हो, तो आप डायरेक्टली हमें कॉल कर सकते हैं और हमसे कंसल्ट कर सकते हैं स्टूडियो सेटअप के लिए। हमारी टीम आपको सारे प्रोडक्ट प्रोवाइड करेगी, हमारी टीम खुद आके आपकी लोकेशन पर हमारे स्टूडियो को सेटअप करेगी। Thank you so much for watching.